दोस्तों भारत में ऐसी गई शारी नौकरियां हैं जिसमें सम्मान के साथ अच्छा खासा बेतन में मिलता है तो आज हम उनी नौकरियों में से कुछ नौकरियों के सैलरी के बारे में बात करेंगे नमबर वन इंडियन फॉरिंज सर्विस यानि भारती विदेश सेवा एक परतेस्ठिस पद है इस पद पर भरती के लिए उपिएसी शीवल सेवा हर साल तीन चरणों में भरती प्रकरियां आयोजित करता है यह अधिकारी अपना आधा जिवन विदेश में बिताते हैं इसमें वह किसी एक देश में तीन साल से अधिक नहीं रुख सकती इन्हें अधिकारियों को अन्य सभी लाभों सही 60,000 रुपए का उच्छ वेतर दिया जाता है नमबर टू आईएस एड़ आईपीयस इस पत्त की भरती के लिए भी यूपीयस सी ही परिछाय आयोचित करती है इसमें उमीदवार की अंकों के अनुसार विबिन चेतरों में नौकरिया मिलती है आईएस और आईपीयस की बेसिक सैलेरी 56,000 से से प्रारंब होती है और एक बड़ा बंगला पता साथ ही सुरच्छागाड और परिवहन की बेवस्था भी दी जाती है इंडियन फॉरस्ट सर्विस में काम करने वाले अधिकारियों को पचास हजार से तीन लाख रुपए तक बेतन के रूप में मिलता है इसके अलावा घर हाउस हैल पर ट्राइबर तता परिवहन भी मिलता है इवलपिंग और रिसर्च डिपार्टमेंट में रुची रखने वाले इंजिनिरिंग छेतर से सब्मन्नी तुमिद्वार इन पदों में भड़ती के लिए आवेदन कर सकते हैं इसरो और डियाडियों के बैग्यानिकों का बेसिक बेसाथ हजार के आसपास होता है इसके साथ रहने के लिए घर और अन इस साइट पर जाने के लिए वाहन सुबधा भी मिलती है कैंटीन में मुफ्त खाना और च्छा महीने काम के बाद बोनस भी मिलता है रच्छा से वहों में नोकरी पाने की इच्छा रखने वाले स्टुडेंट्स को यंडिये, सीडिये, सीडिये, ये, ये, कैट और अन ऐसी ही परिछाओं में सफलता प्राप्त करने होती है दोस्ति यदि आप किसी जॉब के बारे में डिटेल में जानना चाते हैं तो कमेंट सेक्सर में हमें बता सकते हैं हम आपको पूरी जानकरी आवस्ती ही प्रोवाइड करवाएंगे दोस्ति यदि आप चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जल्द ही मिलते हैं और कुछ इंट्रेस्टिंग वीडियोज के साथ अब तक के लिए गुड़ बाई